हम लोग श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद के पांचवें अध्याय के नवे श्लोक को पढ़ रहे हैं और ये अंतिम प्रश्न है विदुर जी का मैत्रेय मुनि को। Let me just confirm, अब कल क्या सुने थे देख लेते हैं एक बार। यस्तत् यस्तत्त्वभेदैरधिलोकनाथो लोकान लोकान् सह लोकपालान् अचिक्लृपत्यत्र हि सर्वसत्त्व निकाय भेदोधिकृतः प्रतीतः। जिन, यही मतलब जिन तत्वों के भेद के द्वारा, विभिन्न तत्वों के द्वारा अधिलोकनाथ, सभी लोकनाथ के स्वामी, सभी लोकपतियों के स्वामी भगवान श्री कृष्ण ने लोकान अर्थात लोकों को और अलोकान अर्थात अलोकों को, और उन लोगों को, उन लोगों को जो लोकालोक पर्वत के आगे है, और सहलोकपाल, लोकपालों के साथ उनके उन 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 लोकपतियों के उन उन लोकों के लोकपतियों के साथ अचीक्लृपत अर्थात सृष्टि की भगवान। अत्र इस जगत में ही निश्चित ही ऐसा है, सर्वसत्व निकाय भेदा, जीवों के विभिन्न सत, सत्व अर्थात अस्तित्वों के कारण उनका जो समूह का भेद है, जो अधिकृत प्रतीता, उनके अधिकार के संग अनुसार प्रतीत होता है या प्रसिद्ध होता है या अबाधित होता है, ये सब बातें बताई गई थी। बेसिकली बात यह है कि जो भगवान ने सृष्टि करी है विभिन्न लोकों की और उनके लोकपतियों की, और वहाँ पे जो विभिन्न प्रकार के जीवों का समूह है उनके अधिकार के अनुसार ऐसा प्रतीत होता है, तो उसका भी वर्णन आप हमसे करिए। अब आज के श्लोक में क्या कहते हैं जरा देखिए, एक मिनट, ओके। येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च य भि-, रूपाभिधानां च य भिधां व्यदत्थ।
येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च यभिधां व्यधत्त।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिर् एतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिर् एतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च यभिधां विधत्त।
येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च यभिधां व्यधत्त।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिर् एतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिर् एतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च यभिधां व्यधत्त।
येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च यभिधां व्यधत्त।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च यभिधां व्यधत्त।
येन प्रजानामुत आत्मकर्मा रूपाभिधानां च यभिधां व्यधत्त।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च यभिधां व्यधत्त।
येन प्रजानामुत आत्मकर्मा रूपाभिधानां च यभिधां व्यधत्त।
मिस्टेक है, हमने इसमें मिस्टेक की हुई है, ये यह शब्द है ही नहीं। वही मैं सोचता था बोलने में क्यों दिक्कत आ रही है, च ही है, यह गलत है, यह यह मत बोलिएगा। मैं वही सोचता था कि यह कहाँ से आ रहा है, जब अन्वय कर रहा था तभी मिस्टेक हो रही थी, यह नहीं है, यह नहीं आ रहा था ना, ये मिस्टेक है, ये प्लीज़ या को मत छोड़ दीजिए, या नहीं इसमें। ये ना प्रजानामत आत्मकर्म रूपाभिधानां च भिधां व्यधत्त।
येन प्रजानामुत आत्मकर्मा रूपाभिधानां च भिदां व्यधत्त।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च भिधां व्यधत्त।
येन प्रजानामुत आत्मकर्मा रूपाभिधानां च भिदां व्यधत्त।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य। येन प्रजानामुत आत्मकर्मा रूपाभिधानां च भिदां व्यधत्त।
येन प्रजानामुत आत्मकर्म रूपाभिधानां च भिधां व्यधत्त।
नारायणो योनिरेतच्च नो वर्णय विप्रवर्य।
नारायणो विश्वसृगात्मयोनिर् एतच्च नो वर्णय विप्रवर्य। हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, कौन है ब्राह्मण श्रेष्ठ? कौन बोल रहा है किसको? माइक पे बता रही है, माइक पे बताइए। हाँ, कौन ब्राह्मण श्रेष्ठ?
मैत्रेय मुनि।
यस, कौन बोल रहा है ये?
विदुर जी।
वेरी गुड, विदुर जी। हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, आप यह भी बतलाएं कि ब्रह्मांड के सृष्टा तथा आत्मनिर्भर प्रभु नारायण ने किस तरह विभिन्न जीवों के स्वभावों, कार्यों, रूपों, लक्षणों तथा नामों की पृथक पृथक रचना की है। उत, उत मतलब साथ ही, मतलब ये सब तो बताइए, साथ में यह भी बताइए कि हे विप्र, हे विप्रवर, साथ में यह भी बताइए हे द्विजश्रेष्ठ, विश्वसृक अर्थात विश्व के सृष्टा, आत्मयोनि अर्थात स्वतः सिद्ध, आत्मनिर्भर, जिनका कोई जन्मदाता नहीं है, उन भगवान नारायण ने, नारायण मतलब जो सभी नरों के आश्रय हैं, या नार नामक जल जिनसे उत्पन्न होता है, जो उनका, जो उनका अयन है, जिनका स्थान है, वैसे नारायण, ये ना भगवान नारायण जिस प्रकार प्रजानाम अर्थात प्रजाओं के, क्या हो गया? आप फोन चेक कर रहे हैं, फोन में कुछ अलग लिखा हुआ है, आप तो क्लास में बैठे हैं, आपको जूम की जरूरत क्या है? ठीक है। प्रजानाम यानी प्रजाओं के आत्मकर्म, अब इसको थोड़ा समझिए। आत्मकर्म का क्या मतलब होता है? देखिए, आत्मा शब्द के, आत्म शब्द के कई अर्थ होते हैं और उसमें एक अर्थ होता है स्वभाव, कंडीशनल नेचर। आत्मकर्म का एक अर्थ होगा भाई अपना कर्म, लेकिन अपना का मतलब क्या? अपने स्वभाव के अनुसार कर्म। इसीलिए यहां पे लिखा है नियत व्यस्तता, नियत मीन्स स्पेसिफाइड और व्यस्तता मीन्स ऑक्यूपेशनल ड्यूटीज। ब्राह्मण की जो नियत व्यवस्था है वह क्या है? यजन, याजन, पठन, पाठन, दान, प्रतिग्रह। एक ब्राह्मण का स्वभाव है कि वह यज्ञ करेगा, यज्ञ करवाएगा, स्वयं पढ़ेगा और पढ़ाएगा, उसको वो अच्छा लगता है, वही कर पा रहा है। दान स्वीकार करेगा और दान देगा भी, ऐसा नहीं लेकर के भरता रहे अपने अकाउंट में, नहीं। समझ आ गया? क्षत्रियों का क्या स्वभाव होता है? ईश्वर भाव, युद्धे च अपलायनम, युद्ध में वो पलायन नहीं कर सकते। और ईश्वर भाव, मैं लोगों की रक्षा करने वाला हूं, सब मुझ पर निर्भर हैं, इसे ईश्वर भाव कहते हैं। और नियामक का भाव भी होता है।
तो इस प्रकार से क्षत्रिय अपना जीवन यापन करते हैं। इसीलिए भगवान ने Bhagavad Gita में कहा कि तुम भिक्षा करके नहीं रह सकते हो अर्जुन, तुम क्षत्रिय हो, रह ही नहीं सकते, तुम्हारे लिए कर्म नहीं है। वैश्य, वैश्यों का स्वभाव होता है? कृषि गोरक्ष वाणिज्यम वैश्य कर्म स्वभावचम, वाणिज्य करेंगे ही, it is just easy for them. तो इजी क्यों होता है? क्योंकि वह उनके स्वभाव के अनुसार होता है। और शूद्रों के लिए क्या था? परिचर्या, ऊपर के तीन वर्णों की नम्र भाव में सेवा करना, यह है शूद्र का स्वभाव। बेसिकली नौकरी करना यह शूद्र का स्वभाव है। It is just happy, it just keeps them happy. अब इसमें कोई भेदभाव नहीं है, जीवात्मा विभिन्न योनियों में भ्रमण कर रहा है और वह जो कर्म करता है उसके अनुसार उसके चित्त पर संस्कार बन जाते हैं और वही संस्कार उसको प्रेरणा देते हैं, ये काइंड ऑफ बाध्य कर देते हैं एक तरह से कि उसको वैसे ही कार्य करना अच्छा लगता है। तो बड़े ध्यान से सुनिए, हर व्यक्ति अपने स्वभाव के अनुसार जो भगवान ने नियत कर्म किए हैं अगर उनको करता है तो वह उसके लिए दिव्य है। आप आसुरी और दैवी स्वभाव के पढ़ेंगे Bhagavad Gita में तो यही वर्णन किया गया है। एक क्षत्रिय युद्ध में मर जाता है तो उसको वही गति प्राप्त होती है जो एक सन्यासी को प्राप्त होती है मरने के बाद। कुछ समझ में आ रहा है बात? इसलिए समाज की व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि हर व्यक्ति अपने स्वभाव के अनुसार कार्य करे। अभी मैं मंदिर गया था, अभी का मतलब कल परसों की बात होगी, तो एक बच्चा हमको मिला, भक्त है, वो कह रहा है मैं बहुत कंफ्यूज हूँ, कभी मैनेजमेंट करता हूँ, कभी नौकरी के लिए कुछ करता हूँ, कभी बिजनेस करता हूँ, कभी ये करता हूँ। समझ में आ गया ना? वह अपने स्वभाव के अनुसार कार्य नहीं कर पा रहे हैं। बहुत बड़ा चैलेंज है, आसान बात नहीं है। सभी लोगों को आप शूद्र नहीं बना सकते, लोगों से, कुछ लोगों से नौकरी होगी ही नहीं। कृष्णारविंद प्रभु नौकरी करेंगे? मुस्कुरा रहे हैं प्रभु जी, क्योंकि बिजनेसमैन है। तो जो बिजनेसमैन है उसके मन में संकल्प ही नहीं आता कि वह नौकरी करे, और जो नौकरी करने की इच्छा रखते हैं या उनका स्वभाव ऐसा है, मैं कोई नहीं कह रहा हूँ गलत है अच्छा है, बस मैं कह रहा हूँ कि स्वभाव है, तो उनके मन में भय होगा कि वह बिजनेस करे, बिजनेस कैसे करेंगे। डज दैट मेक सेंस? ये इतना आसान नहीं कि जा करके युद्ध स्थल पे कोई छाती पे गोली सहन कर सके, नहीं कर सकता कोई। क्षत्रिय स्वभाव होना चाहिए। अब देखिए इधर यमुनानगर में हम लोग जाते हैं, वहाँ पे बहुत सारे लड़के जो है सेना में भर्ती होने के लिए उत्साहित रहते हैं। केवल पैसे की बात नहीं है, पैसे से समर्थ हैं फिर भी सेना में जाना चाहते हैं। तो ये क्षत्रिय स्वभाव है। डज दैट मेक सेंस? तो ये भगवान ने सृष्टि करी है और इसीलिए भगवान ने आगे कहा है Bhagavad Gita में, आगे का मतलब Bhagavad Gita में कहा है, स्वभाव स्वभाव स्वभावस्तु प्रवर्तते, हर व्यक्ति का स्वभाव ही प्रवर्तित होता है। तो अब बढ़िया बात यह है कि उस स्वभाव का प्रयोजन, स्वभाव का नियोजन कहना चाहिए, स्वभाव का डोवटेलिंग कहना चाहिए, वह भगवान की सेवा में हो जाए। ब्राह्मण Bhagavad Gita भागवत पढ़ें और दूसरों को पढ़ाएं, ये बात है। भगवान के यश के विस्तार में इन सभी चीज़ों की सुविधा, डोवटेलिंग क्या कहेंगे उसको, मतलब they should be engaged in that service. तो खैर भगवान ने यहाँ पे व्यवस्था करी, सभी प्रजाओं के आत्म कर्म अर्थात नियत व्यवस्था का वर्णन किया। अच्छा, उस कर्म के अनुसार लोगों को रूप प्राप्त होते हैं और उस रूप के स्वरूप और गुण प्राप्त होते हैं और उस रूप के अनुसार व्यक्ति के नाम रखे जाते हैं। African, Chinese, American, Indian, Russian, Burmese, अलग अलग रूपों के और गुणों के अनुसार नाम हैं कि नहीं है? ये भी भगवान की व्यवस्था है। आप कहेंगे इंसानों ने रखे हैं, किस इंसान ने शुरू किए? <laughs> किसी ने तो ये भाषा का व्यवस्था भी तो भगवान ही की है। विचार कीजिएगा। किरात हूणांध्र पुलिंद पुलकशा आभीर आभीर शुंभा यवनाख सादया येन्ये च पापा यदपाश्रयाश्रया शुद्ध्यन्ति तस्मै ब्रह्म प्रभविष्णवे नमः। तो ये देख रहे हैं ना, किरात हूण, ये सब नाम है ना, संस्कृत में ही नाम चल रहा है ना। वो यहाँ कुछ अपभ्रंश हो गया, लेकिन सारी भाषाओं का मूल तो संस्कृत भाषा है, तो ये सब तो सब आ ही रहा है ना। इन सब के नाम रखे गए हैं कि नहीं रखे गए? नाम भी रखे गए हैं। और अभिधानाम मतलब उनके नामों को भेदाम मतलब भेद च व्यथत्ता किए हैं, मतलब भगवान की व्यवस्था से यहाँ पे विभिन्न लोगों के नाम और रूपों के भेद किए गए हैं। देखिए, सबका शरीर बना तो उन्हीं पांच तत्वों से, पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश, लेकिन नाम और नाम और रूप के अनुसार नाम का भेद होना जरूरी है कि नहीं? नहीं तो आप पहचानेंगे कैसे किसी को? ये ब्राह्मण है, ये क्षत्रिय है, और ये स्त्री है, और ये पुरुष है। अब एक बड़ी मजेदार बात यह, क्या मजेदार बात है, ये सब झूठ है। झूठ क्यों है? क्योंकि आत्मा इन सब में कुछ भी नहीं है, ना ब्राह्मण है, ना क्षत्रिय है, ना वैश्य, ना शूद्र है। लेकिन फिर ये झूठ क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि जीवात्मा अपनी पहचान अपने देह से कर रहा है। तो अगर उसे केवल यह बता दिया जाए कि तुम आत्मा हो, तो वह पूछेगा कि मैं करूं क्या? बहुत बहुत ही गुह्य बात है, उसके लिए बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी वो करे क्या, क्योंकि हम सब कुछ, हम हर, हम में से हर व्यक्ति कुछ न कुछ हमेशा करना चाहता है। न ही कश्चित क्षणमपि जातु तिष्ठत्य कर्मकृत, एक भी क्षण हम बिना कुछ किए नहीं रह सकते। पहले ये देख, ये बताइए कि दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। We become troubled by not having to do something. कुछ समझ रहे हैं मेरी बात? हम में से हर व्यक्ति कुछ ना कुछ करना चाहता है और वह हर व्यक्ति अपने स्वभाव के अनुसार कुछ ना कुछ करेगा ही। ये भी समझ में आ गया? दो पॉइंट पकड़िए। हमेशा आत्मा का स्वभाव है क्रियाशीलता, तो कुछ ना कुछ तो करेगा और वह अपने स्वभाव के अनुसार करेगा। अब अगर वह स्वभाव के अनुसार इंद्रिय तृप्ति करता है तो गया, फिर वो और इस भावना में भर जाएगा कि वह देह है।
लेकिन अपने स्वभाव के अनुसार अगर उसको इस प्रकार से नियोजित किया जाता है कि वो भगवान की सेवा करे, तो उसका ये जो देह अध्यास है कि मैं देह हूँ, ये भावना समाप्त होती है। नहीं तो केवल ये बोलते रहने से कि मैं देह नहीं हूँ, मैं देह नहीं हूँ, काम नहीं चलेगा। ये काम नहीं चला था Bhagavad Gita के दूसरे अध्याय के थर्टी नाइन श्लोक में। एषा ते एषा ते अभितः सांख्या बुद्धिर्योगे माम शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबंधम प्रहास्यसि। भगवान ने भगवान स्वयं अर्जुन को ज्ञान दे रहे हैं कि कैसे हम लोग देह नहीं, हम आत्मा हैं। 2.12 से लेकर के 2.38 तक, मतलब मोटा मोटी ऐसे कि कैसे आत्मा को वायु सुखा नहीं सकती, अग्नि जला नहीं सकती, इत्यादि इत्यादि। लेकिन फिर भगवान कहते हैं कि देखो तुम अपने हृदय की अशुद्धि के कारण इस आत्मा की अनुभूति नहीं कर पा रहे हो, तो मैं वह ज्ञान दे रहा हूं जिसके द्वारा तुम नियत कर्म करके भगवान को समर्पित करते हुए इस आत्मा की अनुभूति कर सकते हो। तो केवल प्रेस्क्राइब ड्यूटीज करना ही उद्देश्य नहीं है। प्रेस्क्राइब ड्यूटीज को ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र की वह भगवान को समर्पित करते हुए चलने से व्यक्ति को आत्म साक्षात्कार प्राप्त होता है। नहीं तो केवल क्रिया करने से तो कुछ होगा नहीं है। केवल क्रिया तो कर ही रहा है व्यक्ति, ब्राह्मण के रूप में, क्षत्रिय के रूप में या वैश्य के रूप में, तो उससे तो पवित्र नहीं हो रहा है। उनको भगवान को समर्पित करने की कला को सीखना होगा। मैं समझा पा रहा हूं क्या? अब मैं यहाँ पे कहूँ स्त्री, आप स्त्रियों हो, आप स्त्रियां स्त्री नहीं हो, तब तब कहेंगे हम करें क्या फिर? <laughs> तो स्त्रियों का सहज स्वभाव होता है कि खाना बनाती हैं, तो उस खाना बनाने की क्रिया को भगवान को समर्पित कर दीजिए। कहो नहीं तुम स्त्री नहीं हो, तुम पुरुष नहीं हो, तुम माँ नहीं, किसी की बहन नहीं हो, ये ये नहीं हो, वो नहीं हो, तो व्यक्ति परेशान हो जाएगा। तो इसलिए शास्त्र को ऐसा झूठ बोलना पड़ता है कि तुम स्त्री हो, तुम्हारा ये धर्म है। एक माता जी बोली सारा धर्म खाली पत्नी के लिए है, पति के लिए नहीं है। <laughs> तो अरे भाई तुम अपना धर्म करोगे तो तुमको लाभ होगा, तुम्हारे पति तुम्हारा अपना धर्म करेंगे तो अपना लाभ होगा उनको। जब हम भोजन करते हैं तब भी ये बोलते हैं कि सारा खाना हमारे लिए है, उस सामने वाले के नहीं, नहीं है खाना। नहीं, हम अपना धर्म करें, हमसे हमारा उत्थान होगा। Is it okay? इसको महाराज बड़े सुंदर तरह से समझाते हैं, बहुत सुंदर तरह से आपको समझा जाएगा कि भाई देखिए नदी है तो प्रयोजन क्या होता है, नदी को पार करना। लेकिन आप जानते हैं कि नदी को पार करने के साथ साथ नदी के भाव में भी बहना पड़ता है थोड़ा बहुत। देखा है आपने मायापुर में नदी क्रॉस करते समय, you can not से कि हम बिल्कुल नदी के साथ बहेंगे भी नहीं, है ना। तो आप देह के कुछ देह के अनुसार व्यक्ति को चलना ही पड़ता है। तो देह में रहते हुए उस भावना से भावित हैं तो क्या करें, हम ब्राह्मण हैं, हम क्षत्रिय हैं, भावना है, लेकिन उन कर्मों को जब हम भगवान की सेवा में नियोजित करते हैं तो व्यक्ति पवित्र हो जाता है। तो इसलिए भगवान ने विभाजन विभाजन किया हुआ है। लोगों के लिए ईजी होता है। You just can't tell tell people you not the body. केवल ये कह देने मात्र से कि आप देह नहीं हो, ये काम नहीं चलेगा। उसके बाद उसे कुछ धर्म बताना पड़ेगा कि वो कुछ कार्य कर सके उसके अनुसार, और उसको भगवान की सेवा में नियोजित करना पड़ेगा। तो भगवान ने किस प्रकार से व्यवस्था करी यह भी बताइए। इसी वजह से आप आगे जाकर सातवें स्कंद में वर्णाश्रम का वर्णन सुनेंगे और वहां यह भी सुनेंगे कैसे वर्णाश्रम को भगवान की सेवा में उपयोग किया जाए।
इस पे परम पूज्य हलधर महाराज का एग्जाम्पल बड़ा सुंदर है कि देखिए, जब छत डाली जाती है तो लकड़ी का फ्रेमवर्क बनाते हैं, देखा है आपने? क्या कहते हैं उसको, कुछ कहते हैं, मैं भूल रहा हूँ, बांधकम बोलते हैं, कुछ तो कुछ बोलते हैं, मैं भूल रहा हूँ क्या कहते हैं। एक फ्रेमवर्क सा रहता है, उसको बांध देते हैं, उसके ऊपर जो है फिर अब सीमेंट डाला जाता है, तो फिर वो स्थिर हो जाता है, फिर उसको हटा लेते हैं। तो वर्णाश्रम वो फ्रेमवर्क है जिसमें व्यक्ति भक्ति ठीक से कर पाता है। शटरिंग, यस, शटरिंग, शटरिंग करता है कि ऐसा नहीं कि जिंदगी भर आप शटरिंग ही बांधे रहेंगे, लेकिन शटरिंग के द्वारा व्यक्ति को सहायता प्राप्त होती है। ठीक है। एतच्च नः वर्णया, यह सभी सभी भी हमको वर्णन कीजिए। और यहाँ पे च से इंगित है कि एतत् मतलब यह जो मैंने पूछे वह वर्णन कीजिए, और च मतलब जो नहीं पूछा है वह भी वर्णन कीजिए। ऐसा हो सकता है कि मैं कुछ अपने काम की बात ना पूछा हूँ, अपने कल्याण की बात ना पूछा हूँ, तो वह भी बताइए। ठीक है, श्लोक देखिएगा। ये ना जिस प्रकार प्रजानाम प्रजाओं का उत मतलब यह भी बताइए, आत्मकर्म स्वभाव के अनुसार कर्म, उसके अनुसार रूप, अभिधानाम और उसके अनुसार नाम, च च विधाम विदत्ता, यह हटा दीजिएगा, जो विभिन्न प्रकार के भेद भगवान ने किए हैं। क्या किए हैं? स्वभाव के अनुसार कर्म, उनके अनुसार रूप और उनके अनुसार नाम, उनका जो भेद भगवान किए हैं, कौन किए हैं? नारायण। वह कौन है? तो कहते हैं विश्वसृक, वह विश्व के सृष्टा हैं। विश्व के सृष्टा तो और लोग भी हो सकते हैं, तो कहते हैं आत्मयोनि, अर्थात वह स्वतः सिद्ध है। और अन्य लोग जो हैं वो जैसे अन्य प्रजापतिवादी भी हैं, तो वह सब आत्मयोनि नहीं है, वह भगवान वह भगवान पर निर्भर होते हैं। एतच्च योनिर के साथ एतच्च हो जाएगा। एतत् यह सब, यह सब मतलब केवल यही नहीं, इससे पिछले जो जितने भी प्रश्न के वह सब, च मतलब जो नहीं वर्णन पूछा है वह भी, न वर्णया हमको वर्णन कीजिए। क्यों करूं, हम तो जानते नहीं इसके बारे में। तो कहते हैं वे प्रवर्य, आप ब्राह्मणों में श्रेष्ठ हैं, आप जरूर जानते हैं, आप यह नहीं कह सकते कि आप नहीं जानते। हाँ, नह, नह, नह को यहाँ संस्कृत में आ रहा है तो नो हो जाता है, लेकिन शब्द है नह, नह मतलब हमको। श्रीधरी विदुर जी ने कहा कि हे विप्र श्रेष्ठ, हे ब्राह्मणों में श्रेष्ठ, आप हमें यह भी बतलाएं कि विश्वसृक अर्थात संपूर्ण जगत की सृष्टि करने वाले तथा आत्मयोनि अर्थात स्वतः सिद्ध, स्वतः सिद्ध मतलब जो दूसरे पर निर्भर नहीं करते, भगवान नारायण ने किस प्रकार से जीवों के स्वभाव, कर्म, रूप तथा नामों के भेदों का निर्माण किया। देखिए एक बात यहाँ पे समझाना पड़ेगा मुझे, स्वभाव शायद ना समझ में आया होगा। देखिए स्वभाव का मतलब क्या होता है? स्वभाव आप ऐसे समानता शब्द यूज करते हैं, लेकिन स्वभाव का मतलब क्या है? It is a conditional nature. स्वभाव इज नॉट स्वरूप। स्वभाव जीवात्मा का स्वरूप नहीं, जीवात्मा का स्वरूप है भगवान श्री कृष्ण का सेवक। वह हर परिस्थिति में वह कृष्ण की सेवा ही करता है, पहले ये समझ लीजिए। लेकिन स्वभाव का मतलब क्या है? प्रकृति के गुणों का संसर्ग अपने विगत कर्मों के कारण जो हमने पहले कर्म किए हैं उनके कारण हम प्रकृति के गुणों का संसर्ग करते हैं, सतोगुण का, रजोगुण का, तमोगुण का, और उसके अनुसार व्यक्ति का चित्त का एक विशेष प्रकार की स्थिति हो जाती है। या तो वह सतोगुण से प्रभावित होता है, या रजोगुण से, या तमोगुण से, या इनके मिश्रण से। तो उसके अनुसार उस व्यक्ति का स्वभाव बन जाता है जो उसको बार बार वैसे ही कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। जैसे आप लोग सब सतगुणी हैं, भक्त हैं, तो आप सुबह उठते हैं, भगवान की भक्ति करते हैं, लेकिन बहुत से लोग उठते हैं जो बहुत से लोग बहुत देर में उठते हैं, वो तमोगुण का आस्वादन करते रहते हैं अगर कहा जाए, और इस कारण से वो घोर कर्म करते हैं, वो गायों को मारते हैं और गलत गलत कार्य करते हैं। समझ में आ गया बात? तो यह है गुणों के कारण उनका जो स्वभाव बन गया, ऐसे उस कारण से स्वभाव ही उनको प्रेरित करता है इस प्रकार से कार्य करने के लिए। ठीक है, ये बात बोल रहे हैं। ओके, नोट, एतच्च में च यह सूचित करता है कि जो नहीं पूछा है वह भी हमको वर्णन करिए। मैं कुछ भूला तो ना है, ठीक है। सारार्थ दर्शनी, अब ये एक अलग अंडरस्टैंडिंग देंगे, इधर देखिएगा। उत अर्थात यह भी बताइए, ये ना अर्थात जिस प्रकार जीवों के आत्मा अर्थात स्वभाव, ठीक है, और उनके अनुसार कर्म। अब इन्हें आत्मकर्म को तोड़ा इस प्रकार से, आत्म मतलब स्वभाव, तो जो भगवान ने विभिन्न प्रकार के स्वभाव जगत में प्रस्तुत किए और स्वभाव के अनुसार कर्म, अब ये बहुत बड़ी बात है। क्यों? इस जगत में लोगों को अपना स्वभाव भी पता नहीं होता और भगवान सबके स्वभाव को जानते हैं और उसके अनुसार उनको कर्मों में प्रवर्तित करते हैं। भगवान प्रेरणा दे रहे हैं कि तुम्हारा मतलब इस इस व्यक्ति का ये स्वभाव है तो ये ऐसे कार्य करेगा। वेरी नाइस। तो आत्मकर्म, स्वभाव और उसके अनुसार कर्म एवं कर्म के अनुयायी रूप जैसे देव, पशु, मनुष्य आदि आकृति। आप ये देखेंगे और ये देखना भी, आप बिफोर आफ्टर का फोटो लगा लेना अपना, अब ऐसे वो करता नहीं कोई, लेकिन जब भक्ति में आते हैं तो देखिए कैसा चेहरा होता है। और आप दो चार साल भक्ति कर लीजिए बढ़िया से, सुबह उठिए भक्ति करिए तो चेहरा ही परिवर्तित हो जाता है। हम तो देख रहे हैं भक्तों का किस प्रकार से एकदम मुंह लटकाए रहते थे, ऐसे लग रहा है एकदम <laughs> उदास उदास से। And I am just surprise कि कैसे लोग, स्पेशली जो लोग सुबह उठे और जब किए, उनके चेहरे में ही परिवर्तन आ जाता है। इसी जीवन में उनके चेहरे में परिवर्तन देखा जाता है। उनके चेहरे पे एक विशेष प्रकार की शांति भी देखी जाती है। ऑल्दो नाक वाक तो ऐसी लगेगी जैसे थी पहले, लेकिन <laughs> उसमें चेंज नहीं आएगा, लेकिन शांति महसूस की जाती है। ये प्रकट देखा जा रहा है, प्रकट, देर हैप्पी। और वैसे भी अगर कोई व्यक्ति पहले का पुण्य किया रहता तो इस जगत में वह सुंदर होता है, वह बुद्धिमान होता है, ये सब देखा गया है।
इस जगत में एक कभी-कभी देखा जाता है किसी के पास धन का बहुत अभाव होता है, तो वह क्यों है? पहले कभी दान नहीं किया, दूसरों से खूब खसोटा, खसोटा बोलते घसोटा <laughs> खींचा है, दिया नहीं है, तो अब इस बार देना ही पड़ेगा, वो हमेशा कर्जे में रहेगा। तो पहले का किया गया जो कर्म है उसके अनुसार व्यक्ति को विभिन्न प्रकार के रूप प्राप्त होते हैं। Is it okay? और उसी प्रकार से हाँ, इसमें क्या कर्म है, क्या श्लोक है गीता का? ऊर्ध्वं गच्छति सत्वस्थ मध्ये तिष्ठन्ति राजस जगन्न गुणवृत्तिस्थ अधो गच्छन्ति तामस। जो सतोगुणी लोग हैं वह देवताओं के लोक में जाते तो वैसा रूप प्राप्त करेंगे, और जो रजोगुणी हैं वह मनुष्यों के प्राप्त जन्म लेंगे तो वह मनुष्यों का जैसा रूप मिलेगा, और जो तमोगुणी होते हैं वह अध अर्थात पशु की योनि में जाते हैं। तो इसलिए भाई दुनिया को आप नहीं समझा सकते हो, हमें ये अपने को समझाना है कि हम इस बात को पढ़ करके अब जो पहले किया सो किया, अगले अलग बात है, अब जितना संभव हो सके पुण्य करना चाहिए। मैं बोल रहा हूँ संभव मतलब क्योंकि ऐसा करने के संकल्प और प्रयास के बाद भी पाप हो जाता है। कुछ समझ में आ रहा है? नहीं चाहते हैं तब भी पाप हो जाता है, तो कम से कम चाह करके पुण्य करना चाहिए। बैलेंस कर रहा है, मैं क्या कहता हूँ? अर्जुन ने प्रश्न किया था ना कि नहीं चाहते हुए पाप हो जाता, तो कम से कम चाह के पाप नहीं करना चाहिए। जबरदस्ती पाप करवा दिया जाए एक अलग बात है, लेकिन अपने से प्रयास करना चाहिए कि खूब भक्ति करें, खूब भक्ति करें, खूब भक्ति करें। भक्ति से बड़ा पुण्य कुछ है ही नहीं। याद होगा ना श्लोक, तो याद हो गया होगा आपको। गोकोटि दानम ग्रहणे खगस्या प्रयाग गंगोदक कल्पवास यज्ञायुतम मेरु सुवर्ण दानम गोविंद कीर्तिर्न समम शतांशे। ये आप बार बार क्यों बुला बोलते हैं? क्योंकि हमको बार बार याद आता है, क्योंकि <laughs> जिस दिन जब में रुचि ना हो तो गो कम से कम भैया पुण्य तो जा रहा है अकाउंट में, और इसका बड़ा प्रभाव है। जो पुण्यात्मा होता है उसके भगवान की कथा में रुचि होती है। एनीवेज, हम बात कर रहे थे कि रूप व्यक्ति को पुण्य के अनुसार मिलता है, तो कभी ये नहीं सोचना कि सुंदर रूप मिला है या बुद्धि मिली है तो वह सब एक्सीडेंटली मिला है। किसी को भी, आपको या किसी और को, वह मिला इसीलिए है क्योंकि वह पहले कुछ पुण्य किया। बहुत सुंदर श्लोक है। आगे क्या है? पूर्व जन्म कृतम दानम, ऐसे कुछ है कि पहले का किया गया दानम, पहले का किया गया कर्म अग्रे धावती धावती, उस व्यक्ति के आगे आगे भागता है। This is very nice, this is very nice, बहुत सुंदर बात है भाई। इस जीवन में अगर जैसे मैं यहाँ पे कुछ भगवान का ज्ञान दे रहा हूँ तो ये घूम करके मेरे पास आएगा। मुझे तो नहीं लग रहा है कि मैं इस जन्म में भगवान के पास जा रहा हूँ, मतलब वो हमने होप छोड़ दी है, हम आराम से भक्ति कर रहे हैं, जब पहुँचेंगे तो भगवान पहुँचा देंगे। लेकिन अगले जन्म की तैयारी कर रहे हैं कि भैया खूब ज्ञान बांटो। इसी जन्म में दिख रहा है ज्ञान बढ़ रहा है <laughs> तो अगले जन्म का तो क्या ही नहीं क्या। ये भूल जाइए कि एक जन्म में जा रहे हैं, ज़्यादा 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 वो क्या कहते हैं, होपफुल होने की जरूरत नहीं है। <laughs> इतने इतने अच्छे नहीं कि हम लोग एक जन्म में चले जाएंगे। तो खूब दान करना चाहिए, भक्ति करनी चाहिए, अगले जन्म में बहुत काम आएगी।
आप कहेंगे आपको डिस्करेज कर रहे हैं, नहीं नहीं, हम आपको रियलिटी स्टेटस बता रहे हैं। <laughs> अरे अभी समोसे में आ सकती है, कहाँ भगवत धाम जा रहे हैं। लेकिन पॉइंट इज दैट कि जब भी जाए, हमें एक बहुत अच्छी बात गुण भगवान को दे दी है कि धैर्य रखा है, धैर्य दे दिया है, बस जितना माला कर रहे हो माला कर सको, प्रसाद खाओ, अब बाकी सब भगवान पर छोड़ दो। जब कौन जाने वो चले जाए जन्म में, टेंशन लेने की क्या जरूरत है, है ना ड्राइवर बढ़िया Srila Prabhupada जी। लेकिन हम बात आपको खाली ये कह रहे थे कि जितना संभव हो सके प्रतिदिन जितना संभव हो सके पुण्य करना चाहिए। पुण्य से मेरा मतलब है भक्ति, जितना हो सके तो आगे सब हमारी आकृति बड़ी अच्छी होगी। <laughs> प्रभुपाद कहते हैं कि एक जन्म में भगवान के पास ना भी जगह जा सके, कम से कम देवता, देवता तो बन जाए, <laughs> देवता तो बन जाए, कम से कम नरक तो नहीं जाए। देव पशु मणि मनुष्य आदि आकृति एवं सभी आकृतियों के अनुरूप अभिधा अर्थात नाम का भेद करने के लिए ही नारायण ही विश्व सृष्टि के लिए आत्मयोनि अर्थात ब्रह्मा हो गए, यह वर्णन करिए। बड़ा सुंदर बात है। बात यह है कि भगवान नारायण सीधे इस जगत में यह कार्य नहीं करते, वह ब्रह्मा जी के द्वारा इस कार्य को कराते हैं। ये सब विसर्ग के बारे में वर्णन किया जा रहा है। देवताओं की सृष्टि, उसके बाद मनुष्यों की सृष्टि, इस जगत में पेड़ पौधे आदि की सृष्टि, ये कौन करता है? ये ब्रह्मा जी करते हैं। तो कह रहे हैं वह भगवान नारायण विश्व सृक यानी विश्व की सृष्टि करने वाले आत्मयोनि। आत्मयोनि का मतलब क्या है? आत्मा जिनकी योनि है, अर्थात आत्मा अर्थात परमात्मा अर्थात भगवान नारायण ही जिनके उद्गम स्थान है, वह ब्रह्मा हो गए। कुछ अर्थ समझ में आया आपको? देखिए, भगवान नारायण विश्व सृक विश्व सृष्टा बन गए। कौन विश्व सृष्टा? आत्मयोनि। आत्मयोनि अर्थात ब्रह्मा जी बन गए। और ब्रह्मा जी बन करके विभिन्न स्वभाव, जीवों के स्वभाव के अनुसार उनका कर्म, उनके अनुसार उनके रूप और उनके अनुसार उनके नाम की सृष्टि किए। तो वस्तुतः यह सारी कार्य ब्रह्मा जी करवाए, करे, करवाए भगवान नारायण। भगवान नारायण ही तो ब्रह्मा जी को शक्ति प्रदान करते हैं सारे कार्य करने के लिए। आपको याद है दूसरे स्कंद में ब्रह्मा जी ने बोला था कि मैं सृष्टि कर, सृष्टि करूं, लेकिन कभी यह भावना नहीं आए कि मैं स्वतंत्र सृष्टि करता हूं। और अगर आपको याद हो तो नारद जी भी ये प्रश्न किए थे, उसको बंद कर दीजिए, कि आप ऐसे सृष्टि करते हैं जैसे ऊर्ण नाभिर इव क्लमः, जैसे मकड़ी अपनी नाभि से ही ऊन की सृष्टि करती है बिना किसी परिश्रम के, बिना किसी परेशानी के वह जाल बुन देती है। तो ऐसा प्रतीत होता है कि आप स्वतंत्र रूप से सारे सृष्टि के कार्य कर रहे हैं। तो सृष्टि क्या है ब्रह्मा जी के? लोगों के विभिन्न शरीरों का निर्माण करना, उनके रूपों का निर्माण करना, उनकी वृत्तियों का निर्माण निर्धारण करना। ये समझ में आता है? विधि का विधान का मतलब क्या होता है? यही सब होता है। तो एक अर्थ था कि भगवान नारायण सृष्टि कर रहा है, जो कि सही है, लेकिन एक और अर्थ यह है कि नारायण भगवान ब्रह्मा बनकर अर्थात ब्रह्मा जी को शक्ति प्रदान करके विश्व सृष्ट होने की, और वह विश्व सृष्टा कौन है? आत्मयोनि, अर्थात ब्रह्मा जी। आत्मयोनि का अर्थ समझ में आया? आत्मा मतलब परमात्मा और योनि मतलब उद्गम स्थान। तो कह रहे हैं कि भगवान ही जिनके उद्गम स्थान हैं, तो भगवान किनके उद्गम स्थान हैं? ब्रह्मा जी के। ब्रह्मा जी के डायरेक्ट पुत्र अगर हैं तो कौन है? ब्रह्मा जी, क्षमा कीजिएगा, भगवान भगवान गर्भोदकशायी विष्णु के डायरेक्ट बेटे कौन हैं? ब्रह्मा जी हैं। तो कह रहे हैं कि वह ब्रह्मा हो गए और इस प्रकार से कैसे सृष्टि करी, यह भी वर्णन करिए। श्लोक इजी <laughs> छोटा लगता है लेकिन बातें थोड़ा समझने में समय लग सकता है। नेक्स्ट, बाल प्रबोधनी। विश्व सृष्टा तो अन्य भी हो सकते हैं, यदि यह शंका हो तो उसको निरस्त करते हुए कहते हैं आत्मयोनि, अर्थात जो स्वयं ही अपने कारण है, अर्थात जो स्वतः सिद्ध है, ये अर्थ है। उसका कारण है कि वे नारायण हैं। अब प्रश्न ये है कि यह क्या लिंक है? नारायण अर्थात जो सभी नरों के, सभी जीवों के आश्रय हैं, जो सभी के आश्रय हैं, वह सभी के आश्रय तभी हो सकते हैं ना जब वो स्वतः सिद्ध हों। समझ में आया? अगर मेरा आश्रय कोई और है तो मैं सभी का आश्रय हुआ नहीं, क्योंकि मेरा आश्रय कोई और है ना, मैं उसका आश्रय तो नहीं हुआ ना। तो महात्मा स्वतः सिद्ध नहीं है ना उसमें। ये समझ में आया आपको? क्यों इसीलिए नाम रख रहे हैं नारायण। भगवान नारायण सभी के आश्रय हैं, इसलिए उनको आत्मयोनि कहा जा रहा है। ठीक है, अब ये बड़ा सुंदर है, पानी थोड़ा सा ये देखिएगा, बड़ा मजेदार है। प्रा यह पूरक के अर्थ में है। जैसे प्र को कई बार आपने सुना होगा, प्रकृष्ट, प्रकृष्ट अच्छी प्रकार से, जैसे प्रोज्झित, उज्झित मतलब झाड़ू मारना और प्रोजित मतलब बढ़िया से, पूरी तरह से झाड़ू मार देना। तो प्र शब्द पूरी पूर्ण करने में, कंप्लीटनेस के अर्थ में, ठीक। विशेष रूप से पुरुषार्थ को जो पूरा करें ऐसे विप्रों में आप वर्य अर्थात श्रेष्ठ हैं, इसलिए आपके लिए कुछ भी जानना संभव है। अतः मुझको कृतार्थ करिए, यह सूचित करने के लिए विप्र वर्य ऐसा संबोधन करते हैं। ये समझ में आया? वी मतलब विशेष और प्र मतलब पूर्णतः। तो जो विशेष रूप से पुरुषार्थ को पूरा करें वह है विप्र। नहीं समझ में आया? वी मतलब विशेष और प्र मतलब पूरा। तो विप्र का मतलब हुआ वह व्यक्ति जो दूसरे की पुरुषार्थ की प्राप्ति में विशेष रूप से पूर्णता से विशेष रूप से पूर्ण करे जिस पुरुषार्थ को, उसको विप्र कहेंगे। तो ऐसे लोगों में जो ऐसे लोगों को में जो लोग दूसरों के पुरुषार्थ को पूर्णतः पूर्ण करते हैं, उसमें आप सर्वश्रेष्ठ हैं। आप समझिए कि इन प्रश्नों का उत्तर ना पाकर के मैं कुछ न्यूनता का अनुभव कर रहा हूँ, कुछ कमी का अनुभव कर रहा हूँ। इस कमी को आप जरूर पूरा करेंगे क्योंकि आप तो विप्रों में वर्य हैं। इसीलिए मेरे सभी प्रश्नों का उत्तर देने में आप पूर्णतः समर्थ हैं, इसलिए उनको विप्रवर्य कह रहे हैं। ये ऊपर से गया या आ गया समझ में? वर्य मतलब श्रेष्ठ, लेकिन विप्र का अर्थ समझ रहे हैं? प्र मतलब पूर्णतः से, जैसे हम लोग सुनते हैं ना प्रोजिता में, तो प्र प्रोजिता में पूर्ण रूप से झाड़ू मार देना, उचित मतलब झाड़ू मारना। जैसे घर में कभी माता जी लोगों को जरूर डांट पड़ी होगी मम्मी से, तुमको झाड़ू मारना भी नहीं आता है, ठीक से पूरी तरह से झाड़ू मारो, मतलब कुछ कचरा बाहर ना पड़े। कभी डांट पड़ी आप लोगों से? अच्छा नहीं पड़ी, तभी सीखी नहीं। अच्छा वैक्यूम क्लीनर यूज करते हैं, ठीक है। <laughs> लेकिन आप समझ रहे हैं कि ऐसी डांट पड़ी होगी। अरे पूरी तरह से रोटी पकाओ, अभी कढ़ी पूरी नहीं पकी है। अब प्रश्न है दूसरों का पुरुषार्थ कैसे पूरा कर सकते हैं? अच्छा अच्छा अच्छा, तो यह बताइए कि जब कथा कोई भक्त सुनाते हैं तो हमारा पुरुषार्थ नहीं पूरा होता है? भगवान के बारे में श्रवण कीर्तन करने का मौका मिलेगा तब ना प्रेम प्राप्त होगी। तो कथा कोई ठीक से बताए, पूरी तरह से बढ़िया से बताएगा तब ना पुरुषार्थ पूरा होगा। आधी बात बताए आधी छोड़ दे तब। इसी बात के लिए तो शौनक ऋषि बड़ा धन्यवाद करते हैं कि तुन्ना निस्तरो दुस्तराम, अब श्लोक भूल गया बिल्कुल, अभ्यास छूट गया। प्रथम स्कंद का प्रथम अध्याय का लास्ट के में है निस्दुस्तित कली सत्व हरम पुमसाम, ऐसे करके श्लोक है कि हम लोग इस कलयुग रूपी दुस्तर सागर को पार करना चाहते थे, लेकिन हम लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि कैसे पार करें। कथा सुनना चाहते थे लेकिन कथा सुनाने वाला कोई था ही नहीं। तो आप आ गए तो हम तो यह समझ रहे हैं कि भगवान ही हमारे सामने आ गए, भगवान की सीधी कृपा हम समझ रहे हैं। तो जिस प्रकार से सूत गोस्वामी जी कथा सुनाए वह है, उसका धन्यवाद शौनक ऋषि करते हैं। जरा दिखाइए श्लोक क्या है। त्वं नः संदर्शितो धात्रा दुस्तरं निस्थितिर्षितां कलिं सत्वहरं पुंसां कर्णधार इवार्णवम। प्रथम स्कंद प्रथम अध्याय बाईसवां श्लोक है। वो कहते हैं कि भगवान की इच्छा से ही, शौनक ऋषि कहते हैं कि हम तो यह मानते हैं कि भगवान की इच्छा से ही आप हमारे सामने प्रकट हुए हैं, क्योंकि आप हमारे लिए एक कैप्टन के समान हैं, कर्णधार इवा, तो जो हमारी नैया को पार लगाएंगे। <laughs> कहने का मतलब ये कली जो है वो एक ऐसे सागर के समान है, इसे पार करना बड़ा कठिन है और ये लोगों के सारे सत्गुण को नष्ट कर रहा है। तो कहने का अर्थ था कि कथा बोल करके ठीक से भगवान के बारे में वर्णन करके व्यक्ति को पुरुषार्थ की प्राप्ति कराई जाती है।
देखिए, सब भक्त अनुभव करते हैं कि अगर किसी श्लोक की व्याख्या हो रही है और श्लोक की व्याख्या ठीक से, ठीक ठीक प्रकार से होती है तो भक्त लोग क्लास के बाद, कथा के बाद एक पूर्णता का अनुभव करते हैं, पूर्णता का अनुभव करते हैं कि हाँ हमको ये श्लोक समझ में आया, बड़ी अच्छी बात बताई गई। तो क्या ये पूर्ण करना नहीं है? हर व्यक्ति एक खाली ग्लास लेके आता है कि नहीं, जो क्लास में आता है कि भाई हमको ये श्लोक में कुछ समझना है, तो उसको पूरा जब भरा जाएगा तो व्यक्ति तृप्त अनुभव करता है, करता है कि नहीं? अलम बुद्धि नहीं करता है, लेकिन तृप्त, हाँ अच्छा से बताया गया। अलम मतलब बहुत हो गया, नहीं सुना, ऐसा नहीं है, लेकिन तृप्त अनुभव करता है कि हाँ इसकी व्याख्या ठीक प्रकार से करी गई। तो जो प्रश्न विदुर जी ने करे हैं उसका जब सही सही उत्तर मिलेगा तो पुरुषार्थ मिलेगा कि नहीं? अरे भाई यही तो श्लोक था ना, सुखाय कर्माणि करोति लोको न तह सुखम वा निद पारमम वा विंदेत भूयः, हाँ विंदेत भूयः दुखम, वंदित भूय एव दुखम, उसका क्या है भूल गया श्लोक, लेकिन कह रहे हैं कि लोग सुख की प्राप्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं, पुरुषार्थ की प्राप्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं, लेकिन उनको दुख सुख मिल नहीं रहा है और दुख की ही प्राप्ति हो रही है। इसलिए यह जो युक्त हो उसको आप हमसे कहिए। तो ये पुरुषार्थ की तो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो जिसको ज्ञान होगा वह ना ठीक से बता पाएगा, इसलिए कह रहे हैं विप्रवर्य। दूसरा बात यह है कि विप्र मतलब उदार हैं आप, आप बताएंगे भी, ऐसा नहीं कि पूछ लिया जाएगा और चुप बैठे रहेंगे, नहीं, आप बताएंगे। तात्पर्य, प्रत्येक जीव प्रकृति के गुणों के अनुसार अपनी सहज प्रवृत्तियों की योजना के अंतर्गत है। ये समझ में आ गया सब लोगों को? इसकी व्याख्या कर रहा था मैं। कोई व्यक्ति अच्छा है बुरा है, तो अच्छा बुरा जो आप बोलते हो इस वजह से है क्योंकि उसने पहले ऐसे कर्म किए हैं, उसके कारण उसका ऐसा स्वभाव बन गया कि वो कोई क्रोधीला है या ये या कामी है, क्रोधीला है या जो भी है, उसकी वजह से वो प्रवृत्त होता है। उसके कार्य प्रकृति के तीन गुणों के अनुसार अभिव्यक्त होते, इसकी व्याख्या भी मैंने अभी अब कर दी थी आपके सामने। और उसका स्वरूप तथा शारीरिक शारीरिक लक्षण उसके कर्म के अनुसार गढ़े जाते हैं और उसका नाम उसके शारीरिक स्वरूप के अनुसार प्रदान किया जाता है। उदाहरणार्थ, उच्च जाति के लोग श्वेत या शुक्ल होते हैं और निम्न जाति के लोग काले होते हैं। यह गोरे काले का विभाजन मनुष्य के जीवन के शाम तथा शुक्ल कार्यों के अनुसार होता है, अर्थात पवित्र या पाप कार्यों के अनुसार। पवित्र कार्यों से मनुष्य का जन्म अच्छे तथा उच्च परिवार में होता है, वह धनी बनता है, विद्वान बनता है और सुंदर शारीरिक स्वरूप प्राप्त करता है। अपवित्र कार्यों से मनुष्य वंश की स्थिति के फलस्वरूप निर्धन बनता है। अब एक भक्त बता रहे थे कि कोई व्यक्ति बहुत मतलब उनको कर्जा बहुत चढ़ा है, उनका जॉब चला गया, ये हो गया, तो भाई जब वह कुछ गलत कार्य किए होंगे तो उसका फल मिलेगा ना।
तब हम लोग कंप्लेन करते हैं, जब हम लोग गलत कार्य करते हैं तब नहीं कंप्लेन करते हैं। तो यहाँ इसलिए स्पष्ट लिखा गया है। ओके, सदैव अभावग्रस्त रहता है, मूर्ख या अशिक्षित रहता है और कुरूप शरीर पाता है। विदुर ने मैत्रेय से अनुरोध किया कि वे भगवान नारायण द्वारा निर्मित समस्त जीवों के इन अंतरों का वर्णन करें। अब एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है, जब ये सब बात यहाँ प्रभुपाद कह रहे हैं तो कहीं कोई व्यक्ति यह ना सोचने लगे कि वो काला है तो भजन नहीं कर सकता या वह गोरा है तो भजन कर सकता है, गरीब है तो नहीं कर सकता है और अमीर है तो कर सकता है। ये बात नहीं कह रहे हैं। हमारे विभिन्न कर्मों के अनुसार हमें विभिन्न प्रकार की स्थिति प्राप्त है। मान लीजिए मैं बहुत कामी हूँ या क्रोधी हूँ या लोभी हूँ, जो कुछ हो, तो क्या भगवान का भजन कर सकता हूँ? जी हाँ, क्योंकि ये सारे उपाधियाँ ही हैं। बहुत ध्यान से सुनिएगा बात, इस बात को प्लीज समझ लीजिएगा। मैं गुणों में हूँ, और मैं यहाँ तो मैं का मतलब अपनी बात कर रहा हूँ <laughs> उसमें तो है ही, मैं गुणों में हूँ, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि मैं निर्गुण वस्तु का सेवन नहीं कर सकता। क्या ये बात एकदम क्लियर हो रही है? चाहे व्यक्ति कितना भी तमोगुण में हो, ऐसा नहीं है कि वह कल सुबह चार बजे उठ ही नहीं सकता, क्या मंगल आरती जा ही नहीं सकता। हमारा अनुभव है साक्षात कि मंदिर में रहते हैं, मंदिर में रह रहे थे, मंगल आरती में जा रहे थे तो कुछ लोग शराब पी के भी घुस जाते थे मंगल आरती में, बाहर के लोग। आपने देखेंगे उसे ऐसे ही, मतलब, और शाम को तो बहुत सारे लोग आते हैं, हर तरह के लोग आते हैं। ऐसा नहीं है कि हमारी कोई उपाधि अभी चिपकी हुई है हमारे संग, स्त्री पुरुष गरीब या अशिक्षित है, जो कुछ भी है, उसकी वजह से हम भक्ति नहीं कर सकते। ये दिमाग से बिल्कुल बाहर निकाल दीजिएगा, क्योंकि ये बिल्कुल निर्गुण वस्तु है। और यदि जैस, जैसे हम लोग विभिन्न गुणों का सेवन करके उन गुणों के कारण वशीभूत से हो गए हैं, हमारा स्वभाव भी वैसा ही बन गया है, ऐसे ही निर्गुण वस्तु का सेवन करते करते एक दिन हम लोग पूर्णतः निर्गुण हो जाएंगे। मैं ये क्यों कह रहा हूँ? भक्त लोग ऐसा सोच सकते हैं कि जब हम पूर्णतः शुद्ध हो जाएंगे तब हम भगवान के बारे में बोलेंगे। दैट इज रॉन्ग. भगवान का नाम उच्चारण करना, भगवान की कथा को कहना, यह निर्गुण कार्य है। भगवान का भोजन को, जो भगवान को भोग अर्पण होता है उसको ग्रहण करना, ये सब निर्गुण है। और इनका सेवन करने से ही हम निर्गुण अवस्था को प्राप्त हो जाएंगे। हमारा स्वभाव भी चेंज हो जाता है। ऑल्दो काफी समय तक हमें अपने स्वभाव को ही भगवान की सेवा में लगाना होता है, समझ रहे हैं? जैसे ब्राह्मण तो ब्राह्मण की तरह कार्य करे, वैश्य तो वैश्य की तरह कार्य करे, लेकिन एक समय आएगा जब हम गुणों के पूरी तरह पार चले जाएंगे, हमारा स्वभाव हमको परेशान नहीं करेगा। इट्स वेरी नाइस. एक बार एक व्यक्ति था, बहुत क्रोधीला था, तो प्रभुपाद ने कहा तुम भक्तों से झगड़ा मत करो, जाओ हरिद्वार जाकर के मायावादियों से झगड़ा करो, अगर तुम झगड़ा ही करना चाहते हो तो।
मैं ये सब बातें क्यों कह रहा हूँ? हम लोग का एक पूरा ग्रुप है और लार्ज स्केल पर सब भक्तों का ग्रुप है। सब लोग एक ही प्रकार से एक ही प्रकार की सेवाओं को पसंद नहीं करेंगे। अन्य अन्य सेवाएं के प्रति सबकी रुचि होती है। सब भगवान की सेवा में लगे रहें, धीरे धीरे करके सब शुद्ध हो जाएंगे। लेकिन भगवान का नाम जप और कथा ये सबके लिए है। अगर इसको ड्रॉप कर दिया तो फिर ठीक नहीं रहेगा, तब गड़बड़ हो जाएगा। तो ये बहुत बड़ी शिक्षा हमको हमको प्राप्त हो रही है। जो भी हमने कर्म किया, जैसा भी हमको देह प्राप्त हुआ, हम यह देह नहीं है। जब हम भक्ति करें तो ये याद रखना चाहिए कि हम यह देह नहीं है, हम देह के द्वारा भगवान की सेवा कर रहे हैं। भाई जैसे मैं यहाँ कुछ बोल रहा हूँ तो जो काले लोग हैं उनको कम सुनाई पड़ रहा है, please raise hands it's like that. या जो गोरे हैं उनको अधिक सुनाई पड़ रहा है, जो गेहुए हैं उनको आधा आधा सुनाई पड़ रहा है। ऐसा तो नहीं है, सबको बराबर सुनाई पड़ रहा है, है ना? और अद्भुत बात तो यह है कि जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं वह भी भाषा समझते हैं। मेरी भाषा समझ में आई? जो ग्रामर, अब मेरी हिंदी क्या आप हिंदी ग्रामर पढ़ करके समझ रहे हैं? नहीं। ये अद्भुत बात है कि जो लोगों को पढ़ना लिखना नहीं आता वह भी सुन करके समझ लेते हैं। ये अद्भुत चीज़ है, अमेजिंग है ये, है ना? तो वह तो कम से कम सुन करके भगवान की बात समझ सकते हैं, Hare Krishna मंत्र जप कर सकते हैं, तो वहां तो कोई दिक्कत है नहीं। भगवान का प्रसाद तो सभी लोग खा सकते हैं। और जितना एक पढ़ा लिखा व्यक्ति अविद्या से ग्रसित है, उतना ही एक अनपढ़ व्यक्ति भी अविद्या से ग्रसित है। जैसे बुखार दोनों को बराबर रूप से होता है ना? और नहीं भाई, वो कोविड तो केवल जो बिल्कुल अशिक्षित लोग हैं, जो पढ़े लिखे नहीं, बस उन्हीं को पकड़ेगा। This is ridiculous. और वैसे ही पैरासिटामोल या जो भी दवा है वो सब पर बराबर से कार्य करती है। बट इंटरेस्टिंग, जैसे हम हरिद्वार के वैद्य जी के पास जाते हैं, वो एक दो तीन सेकंड में सब सबके बारे में जान लेते हैं, मतलब जो भी व्यक्ति सामने आता है तो वो यह नहीं पूछते पढ़ाई कहाँ तक की है, इज इट नॉट अमेजिंग, पढ़ाई कहाँ तक की है? नहीं, सबको बराबर से उनके मतलब अनुसार दवा दिया करते हैं। इसी प्रकार से वैष्णव कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि ये व्यक्ति तो गृहस्थ है या ये तो ये तो ब्रह्मचारी है या ये नहीं, सबको बराबर से अविद्या पकड़ी हुई है। क्योंकि सभी लोग तो अपने को देह ही मान रहे हैं और सबकी बराबर से दवा क्या है? Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। अब ये जो नेक्स्ट मैसेज है ये केवल गृहस्थों के लिए है। हाँ, महाप्रभु से पूछा गया कि गृहस्थों को उद्धार कैसे होगा, तो बोले वैष्णवों की सेवा और हरि नाम के जप के द्वारा। तो कोई यह कहे कि मैं गृहस्थ होकर के नाम जप नहीं कर सकता तो ये गलत है। भगवान सबसे अच्छा जप तो गृहस्थों को करने के लिए बोल रहे हैं क्योंकि वो ज्यादा माया में है, डोज डबल होना चाहिए, है ना? तो सभी लोग भागवतम को सुने, नाम जप करें और इस प्रकार से स्वयं देखेंगे कि ये जो उपाधि है वह धीरे धीरे डिसॉल्व हो रही है। You will directly see, you will directly see. Okay, तो बहुत बड़ी शिक्षा हमने यहाँ से श्लोक से ग्रहण करी। अब कुछ प्रश्न या कमेंट है तो मैं देख लेता हूँ। षट गोस्वामी के विषय में बता दीजिए। नहीं बताएंगे, नहीं बताएंगे, अभी हम षट गोस्वामी के बारे में चर्चा नहीं कर रहे हैं। जो घर से संपन्न है लेकिन वो हमेशा कर्ज में रहता है तो कौन सा कर्म का फल होता है? हैं?
घर, घर से संपन्न है, हमें घर से मतलब घर भी संपन्न है और फिर भी कर्जे में रहता है। देखिए, इसका एक ही मात्र कारण हमको समझ में आता है, वो ये है कि वह इच्छाओं के कर्ज पे है। <laughs> जैसे मैं अब एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ऑलमोस्ट एक साल हो गया हमने, एक साल क्या, हाँ बाईस अप्रैल, हाँ एक साल हो गया तो हमने फ्रेंच फ्राई नहीं खाए थे। आज खाए भी तो कितने खा लिए, 500 ग्राम आलू के। <laughs> तो अब आप बताइए कि खाने की इच्छा अगर आप पकड़ें तो कितना हो जाएगा? क्या 6 किलो आलू के खा लेंगे? और 6 किलो आलू क्या रेट है? 150 रुपया मात्र। तो अपने जीवन यापन के लिए तो व्यक्ति को तो बहुत कम चाहिए ना। कितना भी पैसा किसी के पास हो, व्यक्ति कितना खा सकता है? नींद के लिए तीन बाय छः का स्पेस चाहिए, चलो बहुत होगा, बहुत बड़ा रूम होगा। आज वाकई में अपने छोटे से घर, छोटा कह लीजिए बड़ा कह लीजिए, मेरे रेफरेंस में वो काफ़ी बड़ा घर है, 2 रूम है उसमें तो बहुत बड़ा है ये, मेरे जीने के लिए तो पर्याप्त है। तब मैं एकदम एकदम से मैंने स्ट्राइक किया कि भाई ऐसा सब लोग क्यों नहीं सोच पा रहे हैं, महल पे महल क्यों बनवाए जा रहे हैं। आप प्लीज़ इसको बहुत गंभीरता से लीजिए, क्योंकि व्यक्ति हमको बोल रहे थे कि बहुत प्रभु जी कमी है कि हमने क्या वो और मकान के लिए कर्जा ले लिए, वो और मकान के लिए कर्जा ले रहे हैं। भाई जिसमें रह रहे हो उसमें तो पूरा रह लो ना जिंदगी भर। सो द पॉइंट इज, जो कर्जा ले रहा है वो इसीलिए कर्जा ले रहा है क्योंकि उसकी इच्छाएं हैं, उसके ऊपर इच्छाओं का कर्जा है, धन का कर्जा नहीं है। मेरी भाषा समझ में आई कुछ? इच्छाओं का कर्जा होता है, इच्छाओं का कर्जा होता है। नहीं तो व्यक्ति बहुत सिंपल तरह से रहेगा, जितना भगवान दे रहे हैं उसके हिसाब से रहे, उसके हिसाब से रहता है। क्या सुना होगा अपने, एक कहावत है, उतना ही उतना पांव पसारिए जा जा ना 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 ना, उतना ही पांव फैलाइए जितनी लंबी चादर है। <laughs> आपकी चादर जितनी लंबी है उतना ही पांव फैलाइए, नहीं तो पांव बाहर आएगा और बाहर मच्छर काटेगा, है ना। <laughs> आपने देखिए जिसके पास मच्छरदानी नहीं होती है तो कंबल को अंदर, कंबल के अंदर घुस जाता है, उसके बाहर नहीं निकलता है। तो जो व्यक्ति अपनी इच्छाओं को बढ़ाएगा उसको बाहर मच्छर काटेगा। <laughs> मतलब यही, अरे पैसा लाओ, <laughs> खून पीने के लिए लोग आएंगे, पैसा लाओ पैसा लाओ पैसा लाओ। तो इसका सूत्र है, जो व्यक्ति भगवान का नाम जब गंभीरता से करेगा वह देखेगा कि जैसे जितने में भगवान रख रहे हैं उसी में खूब खुश रहेगा। आहा, भगवान बड़ी दया कर रहे हैं, बड़ी दया कर रहे हैं, ठीक है ना। देयर इज, मेरे बोलने से काम नहीं चलेगा। जो जाप करेगा और भगवान की कथा सुनेगा और इन्हीं आगे के श्लोकों में आएंगे, हर चीज से आप अनमनस्क हो जाएंगे, हर चीज से, एवरीथिंग, क्योंकि ये प्रकट दिखेगा कि मैटर से मेरी खुशी नहीं आती। I may engage in matter but in that engagement does not give me any satisfaction.
यद्यपि मैं <laughs> बहुत पदार्थ में नियुक्त हो भी जाऊं, लेकिन यह मुझे कोई सुख नहीं दे रहा। ये भगवान बिल्कुल अमेजिंग है भगवान। मैं इस पर कुछ रिफ्लेक्शन कहना चाहता हूँ। ये बस भक्त लोग सोचती होंगे भगवान तुरंत हमारी सारी भोग की इच्छा क्यों नहीं समाप्त कर रहे हैं? Because Krishna wants to empower us. नहीं, यह कैसे? भगवान चाहते हैं कि हम उनका चुनाव करें, दबाव में उनकी सेवा नहीं करें। This is amazing. परम पूज्य राधानाथ महाराज इस बात को समझा रहे थे। That's why Krishna can allows us to go into sense gratification. तुम दे, करके देख लो, लेकिन भक्ति करता है, कथा सुनता है, जप करता है, तो भगवान उधर के टेस्ट को गायब कर देते हैं। तो उसको लगता है ये तो मजा नहीं आया, ये तो अच्छा नहीं हुआ, ये तो अच्छा नहीं हुआ। This is amazing mercy of Krishna. भगवान कहते तुम ठीक है भोग में जाना चाहते हो जाके देखो, क्या तुमको सुख मिला? नहीं, नहीं मिला। तो क्यों नहीं मेरी कथा सुनते हो? कथा सुनो जप करके कितनी संतुष्टि मिलती है, प्रकट देखा जा रहा है संतुष्टि मिलती है। और एक दिन ऐसा आता है कि व्यक्ति बिल्कुल निष्ठ रहता है। एक बात मैं और कहूंगा, बिल्कुल बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा आपको। हम लोग सुनते हैं कि रोज भागवत सुनने से या रोज भी कोई कार्य करते हैं तो उसका स्थायी प्रभाव होता है। तो प्रश्न होगा कि रोज कथा सुनने का क्या स्थायी प्रभाव होगा? स्थायी प्रभाव यह होगा कि हम रोज कथा सुनने लग जाएंगे। हैं, समझ में आया? रोज कथा सुनने का ये स्थायी प्रभाव है कि आप रोज कथा सुनने लग जाएंगे और उसके बिना बेचैन होने लग जाएंगे। और ये बहुत से भक्तों में होता हुआ देख रहे हैं। क्या ये आप देख पा रहे हैं? और ये है रोज कथा सुनने का प्रभाव। भक्तिर भवती नैष्टिकी, विक्षेप का अभाव, which means you have taste, which means you have Krishna's mercy. कुछ और भी भक्त लोग कहना चाहते हैं? Why does a person get fruit of his activity in next life? Why not on the spot? मतलब कि अगर किसी ने पिछले जन्म में, में बुरा कार्य किया है तो अगले जन्म में सजा क्यों? Why not on the spot? कह रहे हैं कि सारे कर्मों का फल इसी जन्म में क्यों नहीं मिल जाता है? क्योंकि जन्म बहुत छोटा है। अब मान लीजिए आप कुछ दान कर रहे हैं तो वह भोगने के लिए कई जन्म लगेंगे। अच्छे कार्य भी तो कई समय तक फलीभूत होते हैं। यहाँ बैंक में भी आप पैसा जमा करते तो आप ऐसा तो नहीं कह सकते कि तुरंत उसका इंटरेस्ट मिल जाए, कुछ समय के बाद मिलता है ना। तो भगवान की व्यवस्था है इस प्रकार से। छोटा सा कर्म यहाँ कर रहे हैं लेकिन उसका जो परिणाम है वह जरूर न, वह छोटा नहीं होगा। ये बात सिद्धांत है। Okay, so will stop here. आप कुछ पूछ रहे थे, बोलिए।
Hare Krishna प्रभु जी। प्रभु जी, हम लोगों ने पढ़ा कि स्वभाव और कर्म भगवान द्वारा प्रदत्त होता है हर जीव के लिए,
प्रदत्त मतलब उनकी व्यवस्था है। हाँ,
तो फिर जीव कर्म फल का क्यों सफर करता है?
अरे तो ये चुनाव तो हम लोग किए हैं ना भाई। कोई आप गुणों का कार्य कर रहे हो और उसका संस्कार आपके मन में पड़ रहा है, वो सारा व्यवस्था कौन की है? भगवान की है। लेकिन इच्छा तो मैंने किया है ना।
भगवान अगर ना चाहे तो जीवात्मा तो कभी लिप्त होने वाला नहीं है। ये तो प्रश्न आगे फिर विदुर जी करेंगे मैत्रेय से कि आत्मा तो निर्लिप्त है, लेकिन क्योंकि जीव की इच्छा है इसलिए भगवान ऐसी व्यवस्था करते हैं कि उस पर संस्कार बने और गुणों से प्रभावित हो, ये हो वो हो। Arrangement is by Lord but desire is by us. इच्छा तो हमारी है ना। होटल में कहीं व्यक्ति जाता है तो ऑर्डर तो वो करता है ना, भले खाना नहीं बनाता लेकिन ऑर्डर तो वही किया, तो बिल पेमेंट कौन करेगा? कहेगा, तुम बनाए हो, तुम बनाए हो, तुम पेमेंट करो। कहते नहीं, ऑर्डर कौन दिया रे, <laughs> ऑर्डर तो आप दिए ना, ठीक है ना। इसीलिए तो भगवान कहते हैं न मे कर्माणि लिम्पन्ति न मे कर्म फले स्पृहा। मुझे, मैं किसी के कर्म को धारण करने वाला नहीं रहता हूँ। एक प्रश्न कर रहे हैं कि हम तो माया के अंडर में ही रह के डिजायर करते हैं ना, तो वह भी तो हमारा ही चुनाव है ना। आप अपना चुनाव करके तो इस क्लास में आए हैं, बाकी लोग फिर माया में पड़े हुए हैं। सुनने के बाद भी तो ड्रॉप कर रहे हैं, इस कथा में आने के बाद भी तो लोग ड्रॉप कर रहे हैं। क्या मैं लोगों को गाली देता हूँ? किसी को गाली दी यहाँ पे? <laughs> गाली तो नहीं दे रहे हैं। और इस समय जो कार्य कर रहे हैं, अगर मैं चैलेंज कर लूं कि इस समय जो लोग नहीं आते क्लास में वो क्या वाकई, मतलब हो सकता हो कि भक्ति का कार्य कर रहे हो क्या, लेकिन वाकई क्या वो भक्ति का ही कार्य कर रहे हैं? जरा क्वेश्चन पूछ लें अपने आप से। या जरूरी है कि वो कथा ही सुन रहे हैं उस समय? बहुत डाउटफुल है कि वो कर रहे हो, फिर भी नहीं यार, चॉइस उनका। हमको बहुत बढ़िया शिक्षा प्राप्त हुई है, एक मिनट बचा हम बता देते हैं। भाई जब सारा कुछ सही देने के बाद भी अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा है तो फिर तो विधाता का ही विधान है, मैं क्या कर सकता हूं। And this has helped me to, to be very composed. सारी सुविधा दे दी है, सब कुछ है। देखो ना, भक्त लोग कार में भी सुन सकते हैं, क्या कार में पढ़ भी सकते हैं? <laughs> नहीं पढ़ सकते। लेकिन इतनी सुविधा देने के बाद कि घर बैठे कथा डिलीवर हो रही है, फिर भी अगर कोई कथा ना सुनने आए तो क्या कर सकते हैं? मैं एक बहुत बहुत बढ़िया बात बताऊंगा। जब शाम के जब के समय भगवान ने मुझे कुछ बताया इस तरह से, मतलब बताया इन सेंस रिफ्लेक्शन आया मन में कि देखिए दो पार्टियां हैं, दोनों लोग मिसाइल मार रही हैं, तो हो सकता है, हो सकता है कि एक व्यक्ति अपने एयर डिफेंस सिस्टम के द्वारा, मेरा कुछ स्टाइल है मिलिट्री के बारे में <laughs> रिसर्च करने का, उन मिसाइल्स को तोड़ दे। तो मान लो किसी ने मिसाइल फेंकी तो आपने उसको खत्म कर दिया, लेकिन अगर आपकी मिसाइल आप फेंक रहे हो, सामने वाले पास वो डिफेंस नहीं है, तो जीतेगा कौन? आप जीतेंगे कि नहीं? तो माया बहुत सारी मिसाइल फेंक, फेंकती रहती है, काम क्रोध लोभ, लेकिन हमारे पास एक बहुत बड़ा डिफेंस सिस्टम है, क्या? भगवान के भक्तों का संग। और हमारी जो मिसाइल है उसके पास, उसके अगेंस्ट माया के पास कुछ भी नहीं है। क्या है? Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। कुछ नहीं कर सकती माया। भाई हम अपने मन से नहीं बोल रहे, परम पूज्य राधानाथ महाराज के शब्दों में कह रहा हूं कि नाम और भगवान के भक्तों का संग, इसमें भग-, माया कुछ नहीं कर सकती। अच्छा एक बात बताइए, आप में से कोई ऐसा व्यक्ति है जो माया के बाहर हो? नहीं है, मुझे पता है कोई नहीं है। लेकिन कभी ऐसा हुआ है कि भक्तों की संगति में आप माया में चले गए हो? इस कथा में आप माया में चले गए हो? ऐसा भी तो आज तक नहीं हुआ कभी।
ये दोनों पक्ष देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं? आज तक आप कहीं माया में कभी क्लास में? इट इज़ नॉट पॉसिबल. मैं अभी माया में हूं क्या? नॉट नाउ एटलीस्ट. तो अपने स्ट्रांग होल्ड को समझना चाहिए कि हाँ भाई हम भक्तों के संग में कितना स्ट्रांग अनुभव करते हैं और ये मिसाइल दागते रही तो जीत तो हमारी निश्चित है। अब इसके बाद भी अगर किसी को ना समझ में आए तो हम क्या कर सकते हैं? So up to everyone what we can do. ठीक है, सो विल स्टॉप नाउ. श्रीमद् भगवत भागवतम की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।